नमस्कार दोस्तों, welcome to Sarkar Study Waves Education. चलिए इस क्लास में हम बात करने वाले हैं मल्टीमीडिया, जो कि आपका Fundamentals of Multimedia के नाम से सब्जेक्ट देखने को मिलता है। ये सब्जेक्ट आपको मिलता है PGDCA फर्स्ट सेमेस्टर के अंतर्गत। तो इसका एग्ज़ाम का जो पैटर्न होता है, यानी कि जो पेपर आता है वो कैसा होता है, वो चीज़ हम यहाँ पे बात करेंगे। दूसरी चीज़, उसको हल कैसे करना है वो भी हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो चलिए पहले मैं बता देता हूँ आपको, ये जो पेपर है आपको देखने को मिलता है अभी के हिसाब से पचास नंबर का आता है और पासिंग मार्क्स आपको लेना होता है ट्वेंटी मार्क्स। साथ ही आप देखोगे ऊपर आपको रोल नंबर फिल करना होता है, बेसिक चीज़ें। ये जो इंस्ट्रक्शन है आपको पढ़ना होता है, पाँच इकाइयों में आता है टोटल मिलाकर, और प्रत्येक में आपको दो क्वेश्चन मिलते हैं जिसमें कि एक करना होता है, यानी कि दो क्वेश्चन आ रहे हैं तो पहला करो या दूसरा करो। आप देखिए यहाँ पे आपको एक प्रश्न का उत्तर देना है प्रत्येक इकाई से, लिखा भी है। कुल पाँच प्रश्न के उत्तर आपको देना है, यानी कि टोटल आएंगे दस और आपको लिखना कितने, पाँच। सभी प्रश्नों के लिए अंक समान है, इसका मतलब एक प्रश्न आपका रहेगा, मतलब एक यूनिट रहेगी आपकी कितने नंबर की, दस नंबर की। टोटल हो गए आपकी पाँच यूनिट पचास नंबर की। बाकी चीज़ें नॉर्मल है, ये चीज़ आपको पढ़ लेना है। पहली यूनिट की अगर बात करें तो पहली यूनिट में आपको देखने को मिलता है जो क्वेश्चन है वो क्या है, मल्टीमीडिया में ऑब्जेक्ट लिंकिंग और एम्बेडिंग को एम्बेडिंग को समझाना। इसका मतलब ओ एल ई को समझाना है। अब ये ओ एल ई क्या होती है, जब आप कोई ऑब्जेक्ट को इंसर्ट करते हो, एम एस वर्ड में हो, पावर पॉइंट में हो या फिर एक्सेल में हो, तो जो भी ऑब्जेक्ट आप इंसर्ट करते हो, मान लो आप एम एस वर्ड में काम कर रहे हो, ठीक है, एम एस वर्ड में आप काम कर रहे हो और एक्सेल की चीज़ को आपने इंसर्ट करे हो, तो इसको ही हम क्या बोलेंगे, ओ एल ई यानी कि ऑब्जेक्ट लिंकिंग एम्बेडिंग बोलेंगे। और इसके अलावा आप पेस्ट करते हो, कॉपी करके पेस्ट करते हो या पेस्ट स्पेशल करते हो, वो भी किस कैटेगरी में आ जाएगा, ओ एल ई की कैटेगरी में। तो ऐसे ही आपको ओ एल ई के बारे में बेसिक रूप से नोट्स में पढ़ना है और उसके बारे में यहाँ पे विस्तार से लिखना है। आपका छः से सात पेज में ये चीज़ें आपकी होनी चाहिए विथ डायग्राम के साथ में, कुछ लोगो वगैरह जो भी आप जो है उसमें डायग्राम देखते हो उसको आपको डायलॉग बॉक्स को बनाना है और साथ ही इसकी स्टेप्स को लिखना है, ऑब्जेक्ट लिंकिंग और एम्बेडिंग दोनों की। अगर ये क्वेश्चन अच्छे से बन रहा है ठीक है, नहीं तो आप दूसरा क्वेश्चन करेंगे। इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी कहाँ पे, जो पीडीएफ है उसकी अगर बात करूँ तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना है और वहाँ पे टेलीग्राम की लिंक मिलेगी, उसे क्लिक करके आपको चैनल को ज्वाइन कर लेना है। इसके अलावा आप जो है टेलीग्राम पर वीडियो देख सकते हो और बहुत सारी जो पीडीएफ है वो भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी। चैनल पर नए हैं तो आप चैनल को Subscribe करना ना भूलें, आप Subscribe कर लिया करो बिना बोले अगर आपकी ज़रूरत का लगता है कंटेंट तो, और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कर दिया करिए और वीडियो को लाइक करना भी नहीं भूलना, क्योंकि ये बेसिक सी चीज़ें हैं, आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप कर दिया करो इसको। इसके अलावा देखिए मल्टीमीडिया, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है मल्टीमीडिया परिभाषित कीजिए मल्टीमीडिया को, और HTML text से आप क्या समझते हैं समझाइए। तो मल्टीमीडिया क्या है, मल्टीमीडिया में मुख्य रूप से हमको पांच चीज़ों पर बात करना होता है। कौन कौन सी आपको देखना होता है यहाँ पर, सबसे पहली बात होती है टेक्स्ट की। टेक्स्ट मतलब होता है जो हम टाइप करते हैं। दूसरी चीज़ बात करना होता है साउंड की, जो हम वॉइस के रूप में वाइब्रेशन होती है वो। तीसरी चीज़ बात करते हैं ग्राफिक्स की, जो इमेजेस होती है वो। उसके बाद चौथी चीज़ बात करते हैं वीडियो की, यानी कि जो स्टील इमेज है उसको कंटिन्यू चला देते हैं बिना जर्क के, तो वीडियो कहलाता है। उसके अलावा बात होती है एनिमेशन की। तो ये टोटल पांच चीज़ें मिलकर क्या बनती है, मल्टीमीडिया। तो मल्टीमीडिया क्या है? टेक्स्ट है, साउंड है, ग्राफिक्स है, वीडियो, ऑडियो, इन सब का कलेक्शन को हम बोलते हैं मल्टीमीडिया। इसका मतलब प्रत्येक चीज़ इसमें क्या है, मीडिया, और मल्टी मतलब एक से अधिक मीडिया को मिलाकर मल्टीमीडिया बन जाएगी। मीडिया का मतलब होता है इन्फॉर्मेशन एक जगह से दूसरी जगह अगर ट्रांसमिट हो रही है तो उसके लिए कोई ना कोई माध्यम की ज़रूरत होती है। तो ये जो सभी है एक प्रकार के माध्यम है। तो मल्टीमीडिया हो गया। बेसिक रूप से आपको HTML को समझाना, तो HTML आपका मिलेगा हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, जिसके अंतर्गत आपको वेब पेज के स्ट्रक्चर बनाने से रिलेटेड विभिन्न प्रकार के कंट्रोल यानी कि टैग्स मिलते हैं। टैग जैसे कि HTML भी अपने आप में एक टैग है, हेड अपने आप में टैग है। तो ये बेसिक बेसिक चीज़ें आपको समझाना है, आपका ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा। अब बात करते हैं सेकेंड यूनिट की। तो सेकेंड यूनिट में आपको देखने को मिलता है पहला क्वेश्चन यानी थर्ड और फोर्थ, जिसमें से एक करना है। तो मोनो साउंड और स्टीरियो साउंड। साउंड का मतलब एक प्रकार की वाइब्रेशन होता है जो हमारे कानों को वॉइस के रूप में सुनाई देती है। इसके अलावा साउंड दो प्रकार के होते हैं। मोनो का मतलब होता है, देखिए एक इंसान है, इंसान को एक तरफ सुनाई दे रहा है इसका मतलब मोनो, और दोनों तरफ सुनाई दे रहा है इसका मतलब स्टीरियो। तो एक तरफा साउंड को हम बोलेंगे मोनो साउंड, और डबल साउंड यानी जब हम हेडफोन लगाते हैं तो दोनों तरफ सुनाई देता है, इसका मतलब क्या है, स्टीरियो साउंड। तो दोनों में आपको विस्तार से समझाना मतलब उसका अंतर लिखना है। साथ ही आपको थर्ड क्वेश्चन बन रहा तो ठीक है, नहीं तो आप जो है क्या कर सकते हैं, फोर्थ क्वेश्चन को हल कर सकते हैं। तो फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पे क्या बोल रहा है, मल्टीमीडिया में साउंड को परिभाषित करना। साउंड मतलब वही हो गया वॉइस, जो आपका साउंड होता है वही आपको समझाना है, ठीक है, वॉइस को ही यहाँ पे समझाना है। तो वॉइस को परिभाषित करना है और साथ में इसकी कुछ विशेषताओं को बताना है। तो देखिए आप देख सकते हैं उसकी बहुत सारी विशेषताएं होती है, तो उसको आपको विशेषताओं के साथ, मतलब पहले तो आपको साउंड क्या होता है वो समझाना, उसके बाद उसकी फीचर्स को समझाना, ये बेसिक रूप से आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। थर्ड यूनिट की अगर मैं बात करूँ तो थर्ड यूनिट में आपको देखने को मिलती है इमेजेस, यानी डिजिटल इमेज को समझाना। तो कंप्यूटर में जो चीज़ें हम देख रहे हैं वो डिजिटल कहलाती है, चाहे वो इमेज हो, चाहे वो टेक्स्ट हो, या चाहे जो भी चीज़ हो, वो कहलाती क्या, डिजिटल। डिजिटल मतलब इलेक्ट्रॉनिक। इसकी कोई चार फाइल को समझाना, प्रारूप यानी एक एक्सटेंशन, जैसे जेपीजी की बात करें, ग्रा जॉइंट फोटो एक्सपर्ट ग्राफिक्स, या फिर हम बात करें जीआईएफ की, ग्राफिकल इंटरचेंज फाइल फॉर्मेट को आ, हम देख सकते हैं। इसके अलावा हम पीएनजी की बात करें, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक्स की। उसके बाद हम बात करते हैं किसकी, पीएचडी की बात करते हैं। पीएचडी, पीएचडी का मतलब होता है फोटोशॉप डॉक्यूमेंट। ये तो हो गई मुख्य रूप से चार। इसके अलावा भी बहुत सारी होती है, टी आई डबल एफ होता है। साथ ही आप इसके अलावा बात करोगे तो बहुत सारी जो फाइल फॉर्मेट है वो आपको देखने को मिलती है यहाँ पे, जिसके बारे में हम यहाँ पे लिख सकते हैं। पर मुख्य रूप से यहाँ पे चार फाइल के बारे में पूछा है। आप जब फोटोशॉप में जाएंगे तो मैं फोटोशॉप स्टार्ट कर देता हूँ, वहाँ पे मैं आपको बहुत सारी चीज़ें दिखा दूंगा, ठीक है। चलिए इसको स्टार्ट होने दीजिए। यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलता है नेक्स्ट क्वेश्चन, मल्टीमीडिया में इमेज कैप्चर करने की विभिन्न विधि को समझाइए। अब इमेज कैप्चर की अगर बात करें तो जैसे कैमरा से आप सेल्फी लेते हैं ना, वो कैप्चरिंग कहलाती है।
तो इमेज कैप्चर करने के लिए पहली बात तो हम स्कैनर का उपयोग करते हैं। किसका? स्कैनर का। दूसरी चीज़ हम उपयोग करते हैं किसका? डिजिटल कैमरा का। मोबाइल के कैमरे का भी उपयोग कर सकते हैं। तो ये बेसिक रूप से आपको कैप्चर करने के स्टेप्स को लिखना है एक एक करके, किस प्रकार आप जो है इमेज को अपने मोबाइल में कैप्चर करते हो या अपने कंप्यूटर में कैप्चर करते हो। चलिए मैं फ़ोटो जो है आपको फ़ोटोशॉप के अंतर्गत इमेजेस के जो प्रकार है वो दिखाता हूँ। ओपन न्यू करके हम एक फ़ाइल बना लेते हैं, कोई भी एक फ़ाइल बना लीजिए इस प्रकार से। ये फाइल को हम जो है सेव करते हैं। जब आप सेव में जाते हो तो आप देखिए यहाँ पे आपको सेव एज टाइप में नीचे आपको मिलेंगे, देखो पीएसडी यानी फ़ोटोशॉप डॉक्यूमेंट मिलेगा। उसके अलावा पीएसबी है, बीएमपी होता है बिटमैप इमेज। इसके अलावा आप देखोगे तो आपको ईपीएस साइज़ मिलेगा, इनकैप्सुलेटेड पोस्ट स्क्रिप्ट नाम से एक फाइल फॉर्मेट है। साथ ही आपको GIF graphical interchange file format, JPG मिलेगा, जॉइंट फोटो एक्सपर्ट ग्राफिक्स मिलेगा, जेपीजी का अलग अलग फॉर्मेट मिलते हैं। पीएनजी मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा, पीडीएफ भी एक प्रकार का यहाँ पे जो है डॉक्यूमेंट होता है, हालांकि यहाँ पे आपको फाइल फॉर्मेट देखने को मिलेगा। रॉ है, पीएनजी है, साथ ही आप टीआईएफ देख सकते हैं। तो इसमें से आपको मुख्य रूप से चार ध्यान में रखना है। आपको जो है जितनी भी चीज़ें आप पढ़ते हो वो सभी चीज़ें मल्टीमीडिया के अंतर्गत आ जाती है, क्योंकि कहीं ना कहीं हर एक चीज़ में टेक्स्ट पे काम होता है, इमेज पे काम होता है, किसी किसी चीज़ में आपको साउंड में भी यानी साउंड एडिटिंग सॉफ्टवेयर देखने को मिलते हैं, वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर को अगर देखें तो वो भी है, एनिमेशन के लिए फ्लैश वगैरह देख सकते हैं आप। जो है आफ्टर इफेक्ट की अगर बात करें तो वो आपका फ्लैश के लिए काम आता है, यानी एनिमेशन के लिए काम आता है। चलिए बात करते हैं फोर्थ यूनिट की। तो फोर्थ यूनिट में आपको देखने को मिल रहा पहला क्वेश्चन यानी सातवें नंबर का एनिमेशन क्या है। एनिमेशन का मतलब होता है जब पिक्चर जो है एक ही चीज़ को बार बार वहाँ पे कंटिन्यू चलाते रहे, उसे बोलते हैं एनिमेशन। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे गूगल खोलते हैं हम, गूगल में खोल के हम देते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट की अगर बात करें, जो हम टाइप कर रहे हैं वो टेक्स्ट है। इमेज आपको पता ही है, इमेज मतलब पिक्सल के कलेक्शन से हम इमेज बनाते हैं। साउंड भी पता ही है आपको। साउंड की अगर बात करें तो साउंड आप देख भी सकते हैं, देखिए इस प्रकार से आपको साउंड देखने को मिलता है। अब इमेज में जाओगे देखिए साउंड का जो है वाइब्रेशन देखने को मिल रही। वाइब्रेशन कम है इसका मतलब साउंड की जो पिच है वो कम है, यानी कि मतलब उसकी वॉल्यूम कम मिलती है। और अगर वॉल्यूम ज़्यादा है तो इसका मतलब देखिए उठना यहाँ पे उठाव ज़्यादा हो जाता है। वीडियो की अगर बात करें तो वीडियो स्टील इमेज होती है। यहाँ आप देख सकते हैं बहुत सारे वीडियो देखने को मिलते हैं। हम बात करते हैं एनिमेशन, ठीक है। एनिमेशन जो जीआईएफ इमेज होती है, एनिमेटेड इमेज हम देखते हैं, एनिमेटेड जो पिक्चर है वो हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे एनिमेटेड पिक्चर मैं बताता हूँ आपको। ओपन करते हैं हम, आ, कोई भी एक यहाँ पे ओपन कर लेते हैं और इसको देख लेते हैं हम। देखिए एनिमेटेड या हम बोल सकते हैं GIF image, GIF image.
जीआईएफ इमेज यहाँ पे हम देख लेते हैं, जैसे ये देखिए, ये देखिए कंटिन्यू यहाँ पे चल रहा है, मतलब कोई अलग बदलाव नहीं हो रहा है, ये कंटिन्यू चल रहा है, इसको ही हम क्या बोलेंगे, एनिमेशन या जीआईएफ फाइल हम बोल सकते हैं। तो एनिमेशन क्या है, पिक्चर जब बार बार, मतलब एक ही पिक्चर जब बार बार वहीं वहीं कंटिन्यू चलते रहती है, इसका मतलब क्या है, एनिमेशन। एनिमेशन के कुछ प्रकार होते हैं, जैसे सेल एनिमेशन को आपको समझाना है, कंप्यूटर के एनिमेशन को समझाना है, मॉर्फोलॉजी यानी मॉर्फिंग को समझाना है। मॉर्फिंग एक प्रकार की क्या है, चेहरा बदलने, यानी कि यहाँ पर दूसरा चेहरा है और बदलते बदलते वो हमको पता भी नहीं चलेगा, चेहरा दूसरा हो जाएगा, उसी को मॉर्फिंग बोलते हैं। ये सब एनिमेशन के प्रकार है। तो तीन प्रकार के एनिमेशन यहाँ समझाना, साथ ही एनिमेशन की डेफिनेशन उसके बारे में आपको लिखना है। इसके अलावा आठवां क्वेश्चन है, वीडियो से आप क्या समझते हैं। पिक्चर को कंटिन्यू अगर एक साथ लगातार चला दिया जाए बिना जर्क के, ठीक है, तो उसी को हम बोलते हैं वीडियो। और वीडियो कोई एक वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर की विशेषता को समझाना, तो वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर की विशेषता का अगर बात करें तो एडोब प्रीमियर प्रो की विशेषता आप समझा सकते हैं, या इसके अलावा आप जो है कैमटेसिया, फिल्मोरा है और अलग अलग प्रकार के बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं जिसके बारे में आप जो है एक को समझा सकते हैं। जैसे अगर मैं मान आपको बताता हूँ, यहाँ आप गूगल पे भी जाएंगे और हम चलते हैं एडोब प्रीमियर, एक प्रकार से लिख देते हैं हम features, features of Adobe Premiere, Adobe Premiere Pro. तो यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे फीचर्स तो आ जाएंगे, पर गूगल एक्सपेरिमेंट, गूगल जो जनरेटिव एआई टूल है ये इसका गूगल का, वो आपको ऊपर ही देखिए यहाँ पे video editing, motion graphics design, two D three D design, digital marketing इसमें कर सकते हैं, वीडियो प्रोडक्शन कर सकते हैं, पर्सनल प्रोजेक्ट बना सकते हैं, बिल्डिंग एंड ऑनलाइन प्रेजेंस है, running and commerce e commerce store, ये सब उसके फीचर्स है। अब ये इसको आपको हिंदी में देखना है, आपको आपके मोबाइल में ये फैसिलिटी है तो ठीक है, आप ढूंढ सकते हैं, और अगर नहीं है तो ये कैसे आती है, इसको जो है आप कैसे लाते हैं वो नहीं बन रहा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं टिप्स वाले चैनल में, अरविंद टिप्स वाले चैनल में इसके लिए एक वीडियो बना दूंगा। तो एडोब प्रीमियर की प्रो की जो विशेषता है वो आप देख सकते हैं, यहाँ पे बहुत सारी है, इनके बारे में आप बेसिक बेसिक चीज़ें लिख सकते हो। नेक्स्ट फिफ्थ यूनिट में आपको दो क्वेश्चन और मिलेंगे, कौन कौन से, नौवां और दसवां। तो वर्तमान समय में वर्चुअल रियलिटी, वर्चुअल रियलिटी को वीआर भी बोल सकते हैं, और वीआर बॉक्स आपने देखा होगा। चलिए यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको वीआर बॉक्स, क्या देखते हैं हम, वीआर बॉक्स, वीआर बॉक्स देखते हैं। और यहाँ हम चलते हैं इमेज वाले सेक्शन में। आप देखिए ध्यान से, ये जो है, ये जो वीआर बॉक्स है, वीआर बॉक्स देखिए इस प्रकार से head mount head mount head में इस प्रकार से हेड माउंट करके किया गया है, मतलब आपको सिर पर टांग लिया गया है और चेहरे में लगा लिया गया है, और कान में देखिए ईयरफोन है। तो आप देख सकते हैं जो भी इसके अंदर चित्र दिखाई दे रहा है तो हमको ऐसा फील आता है कि हम वहीं पे पहुंच गए। तो इससे क्या होता है, एक रियलिटी यानी कि आभास होता है हमको। आभास कैसे होता है कि हम सही में, जैसे मान लो आप कोई मूवी देख रहे हैं इसके अंदर, तो मूवी देख रहे हैं तो आप सही में मूवी में जो है एंटर हो गए, या फिर इसको पहन के आप जो है, जैसे आप ड्राइविंग स्कूल जाते हो सीखने के लिए कार, तो आपको पहले यही फील कराया जाता है, ठीक है। तो वर्चुअल रियलिटी के अंतर्गत आपको पहले बता दिया जाता है कि आप फील कर लो कार चला रहा हो, फिर रियल में आपको कार दी जाती है। तो वर्चुअल रियलिटी मतलब आभासी, आभासी रूप में आपको रियल फील होगा। और ये कहाँ कहाँ होता है उदाहरण सहित आपको समझाना है, ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी। Head mounted display, head mounted display वही आपने देखे, देखिए जो वी आर बॉक्स में बताने वाला था वही है आपका हेड माउंटेड डिस्प्ले। इस प्रकार से हम अगर देखेंगे तो ले देखे बात वही आ रही है वी आर बॉक्स की। देखिए इस प्रकार से अगर आप इसको पहनकर वीडियो गेम खेलते हो तो मान लो आप स्वयं सही में वीडियो गेम खेल रहे हो उसके अंदर घुसकर। जैसे कुछ लोग देखे होंगे ना, इसके पहले बहुत लत लगी थी लोगों को पबजी की या फिर फ्री फायर, बहुत सारी चीज़ों की, तो वो रियल फील करते थे, पर इसको पहन के सही में रियल फील होगा। इसी को बोलते हैं माउंट हेड माउंटेड डिस्प्ले। ये हेड माउंटेड डिस्प्ले किस लिए काम आता है? ये आता है आपका वर्चुअल रियलिटी के लिए। तो इस प्रकार से आपके ये दस क्वेश्चन हो गए। ये तो आपका पैटर्न है पेपर का किस प्रकार आना है, क्वेश्चन भी आपके इंपॉर्टेंट है। मैं आगे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाला वीडियो भी लेकर आऊँगा। उसके पहले आपको मैंने जो बताया पिछले सेमेस्टर के, वहाँ तक तो आपको पढ़ लेना है। उसकी प्लेलिस्ट आपको कहाँ मिलेगी, टेलीग्राम पर, तो उसको आपको देख लेना है। तो आपको जो है ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी, पेपर कैसा आएगा, कैसे हल करना है। अगर कोई भी दिक्कत है इसके अलावा तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और इसके बाद आपको कौन से पेपर का जो है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर का डिस्कशन चाहिए वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।